तो ये है all new Tata XZ plus variant Tiago और सामने हमें मिल जाते हैं प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स जो पुरानी वाली टियागो में नहीं थे। तो ये बहुत ही एक अच्छा एड ऑन है नई टियागो में। सो, और हमें इसके साथ 1.2 लीटर का रिवोट्रॉन पेट्रोल इंजन मिल जाता है जो 84 bhp और 114 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकालता है। और ये है TATA TIAGO XZ plus variant का साइड लुक। इसके साथ हमें 15 इंचेस के डुअल टोन अलॉयज मिल जाते हैं जो देखने में काफ़ी कूल लुक दे रहे हैं कार को। और हमें इस वेरिएंट में इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ओ भी मिल जाते हैं। ये है TATA TIAGO XZ प्लस का रेयर व्यू। और हमें बूट स्पेस मिल जाता है 242 लीटर्स का, जो काफ़ी सफिशिएंट है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है। और ये है पार्सल ट्रे। और ये है फ्रंट डोर की लुक। और इसमें हमें एक हैंडल में क्रोम और पावर विंडो कंट्रोल्स मिल जाते हैं। और ड्राइवर सीट पे मैनुअली हाइट एडजस्टेबल लीवर दिया गया है। और हमें steering mounted audio control buttons और पहले ही वाला इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाएगा। और ये है seven inch infotainment system screen. और इसके नीचे ही आपको फ्रंट फॉग लैम्प्स और एको मोड के बटन मिल जाएँगे। और ये है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल। और साथ में हमें कूल्ड ग्लव बॉक्स मिल रहा है इस कार में। और कार में हमें dual tone black and beige interior देखने को मिल जाएगा। और यह है ओवरऑल सेंट्रल स्टोरेज स्पेस। और यहाँ कॉइन्स रखने के लिए एक छोटा सा स्पेस दिया गया है। और दोनों ही साइड में फ्रंट डोर्स में हमें वाटर बॉटल स्टोरेज स्पेस दिया गया है। और अंदर हमें वाइट लाइट देखने को मिल जाएगी। और लेफ़्ट साइड में हमें वैनिटी मिरर मिल जाएगा। और राइट साइड में नॉर्मल है और इसके ऊपर माइक्रोफोन दिया गया है।
और ये है कार की back seat, enough leg room है और इनफ हेड रूम है मेरे लिए, क्योंकि मेरी हाइट है सिक्स फीट और थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है बैक सीट्स का।